जया तीन घंटे में एक सौ उनासी अखबार बांटती है। उसके द्वारा अखबार बांटने की प्रति घंटा दर ज्ञात करें। तो इस कथन के अनुसार हम कह सकते हैं कि तीन घंटे में जया कितने अखबार बांटती है? तीन घंटे में जया बांटती है एक सौ उनासी अखबार। तो ये जो हमें दर मिल रही है, ये हमें बता रही है कि तीन घंटे में उसने कुल कितने अखबार बांटे। अब यदि मैं चाहूँ तो इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ, इसको मैं लिख सकती हूँ एक सौ उनासी अखबार प्रति तीन घंटे। अगर मैं इसको ऐसे लिख दूँ एक सौ उनासी अखबार प्रति तीन घंटे, तो क्या मेरे इस कथन का मतलब बदल गया? जी नहीं, ये दोनों कथनों का मतलब एक ही है। हमने बस यहाँ अंश एवं हर को आपस में बदल दिया है। इसका मतलब है कि तीन घंटे में एक सौ उनासी अखबार बांटे जया ने, और इसका मतलब है कि एक सौ उनासी अखबार बांटे तीन घंटे में। बस यहाँ पे हमने लिखने का तरीका बदल दिया है, लेकिन इन दोनों का जो मतलब है वो एक समान है। तो यहाँ पर हमें एक दर मिल रही है अखबार बांटने की प्रति तीन घंटे, लेकिन हमें ज्ञात करना है कि जया ने प्रति घंटे कितने अखबार बांटे हैं। इसका मतलब है कि हमें एक सौ उनासी एवं तीन का सार्वगुणनखंड ढूंढना होगा, और इसके लिए चलिए हम देखते हैं कि क्या एक सौ उनासी तीन से विभाजित हो सकता है या नहीं। इसके लिए मैं विभाजन के नियमों का प्रयोग करूंगी, और यदि मैं एक सौ उनासी के सभी अंकों को जोड़ दूं तो जो मुझे योगफल प्राप्त होगा, यदि वो तीन से पूर्णतः विभाजित हो रहा होगा तो हम कह सकते हैं कि एक सौ उनासी भी तीन से पूर्णतः विभाजित होगा। तो चलिए देखते हैं। एक धन आठ बराबर नौ, नौ धन नौ होता है अट्ठारह के बराबर, और हम जानते हैं कि तीन गुणे छः बराबर होता है अट्ठारह के, अर्थात एक सौ उनासी तीन से पूर्णतः विभाजित हो सकता है। इसको मैं यहाँ लिख लेती हूँ एक सौ उनासी बटा तीन के। तो चलिए अब हम इसमें इसका विभाजन देते हैं। तो पहले मैं पहला अंक लेती हूँ एक, एक तो तीन से छोटा है तो हम दो अंक लेंगे। यहाँ हम जानते हैं कि तीन गुणे छः बराबर होता है अट्ठारह के, ठीक है। और यदि मैं अट्ठारह में से अट्ठारह घटा दूं तो मुझे कुछ भी नहीं मिलेगा, मुझे प्राप्त हुआ शून्य। तो अब हम अपने दूसरे अंक को नीचे ले आते हैं जो है नौ, और तीन गुणे तीन बराबर होता है नौ के। तो यहाँ से यदि मैं नौ में से नौ घटाऊं तो मुझे फिर से प्राप्त हुआ शून्य। यहाँ से हम कह सकते हैं कि एक सौ उनासी तिरसठ बार जाता है तीन में। इसका अर्थ हुआ यदि मैं एक सौ उनासी का तीन से विभाजन करूं तो मुझे प्राप्त होगा तिरसठ, और यदि मैं तीन का विभाजन करूं तीन से तो मुझे प्राप्त होगा एक। इसका मतलब है मैं इसको लिख सकती हूँ कि जया ने तिरसठ अखबार बांटे, जया ने तिरसठ अखबार बांटे प्रति एक घंटे में। यहाँ हमें प्रति घंटा दर मिल रही है जया के अखबार बांटने की। इसको हम ऐसे कह सकते हैं कि एक घंटे में जया तिरसठ अखबार बांटती है। इसको यदि मैं लिखूं तिरसठ बटा एक अखबार प्रति घंटा। यहाँ हम कह सकते हैं कि ये दर को प्रदर्शित करने का एक तरीका है और जैसा कि हम जानते हैं कि तिरसठ बटा एक बराबर होता है तिरसठ के, तिरसठ बटा एक को मैं बस तिरसठ भी लिख सकती हूँ, तो इसको मैं लिख दूंगी कि जया ने तिरसठ अखबार बांटे प्रति घंटा। ये हमारे जया की अखबार बांटने की दर हो गई इस रूप में।